इंदोर का रंजीत हनुमान मंदे वर्षों से शद्दा और आस्थार का केंदर बना है। अति प्राचीन होने के साथ साथ यहां पर भगवान हनुमान जी की बहद आकरशक और भव्य मूर्ती है जहां आकरशद डालू भगवान हनुमान जी से अपने लिए मन्नते मांगते हैं और ऐसा कहा जाता है कि रंजीत हनुमान में मांगी गई मन्नत अवश्य पूरी होती कि यहां आने वाले दर्शनार्थियों की संक्या लगातार बढ़ती ही चली जा रही है। वर्शो पहले रंजित हनुमान का मंदिर बहुत छोटे सुरूप में था। लेकिन दीरे दीरे यहां पर विस्तार होता चला गया। बाद में तो इसका अधिपत्य सरकार के हतों आ गया। और फिर उसके बाद यहां की कहानी कुछ अलगी हो गई। यहां पर विशाल परिसर में आकरशक अन्य बगीचे और बैटनी की जगें बनाई गई। और अब परिटकों को यहां पर आने पर ऐसा महसुस होता है मानोवे एक विशाल और भवे मंदिर में आ गए हैं। यहां के पुजारी जी का भी यह कहना है कि यहां दर्शनार्थियों की संख्या बढ़ती ही जा रही है। बाबा की प्रतिमा को पत्र में यहां पर पुजार्षना प्रारण खेला थी क्या रही है। बक्तों के संकрем toarchy एंदर बावा आडरि्यम्सिा ओरॹंसेग में विदायक रहे श्री लख्षमन सिंगे कर दिखें इस मंतिर के दौरें टेकवर पश्रागर में तेजी करे लिए टेज है इन विकासकार्यों में यहाँ रफ्सकार रहा कि τι בכifornरetter मान भग्यामें मंदिर काल मनिरा की विकास्भ हो पैया है बाउंडेवाल का निर्मान हुआ है भक्तों के पीने की पाने की सुविधा के लिए आरो प्लानिस की स्थापना की गई है साथ ही यहाँ पर भक्तों के भुजन के लिए यहाँ पर निशुर का अनिश्यत्र भी प्राणम किया गया जो कि विगत पांच वशूर से जिरियनता जारी है जहां पर 500 भक्त परते दिन यहां पर 11 से 2 में साथवी बुज़न घ्रण करते हैं साथ ही मंदिर से जो निर्मानी ले सामगरी निकलती है उसको गिरा उससे यहां पर नगर निकलती है सहयोग से खाथ भी बनाई जाती है जिसके अंतरगरत साथ से सिप्तर हजार भक्ते यहां पर भुज़न घ्रण करते हैं साथ ही यहां पर दिपाली के प्षाद आवला नम्मिका जो परो आता है उस पर भी यहां पर अनकूट का आउजिन क्या जाता है साथी पोश मास क्रश्ट पक्ष अस्टमे की दिन यहां पर बाबा की प्रभात फ्री निकाल जाती है जो की विश्व में अपने आप में एक अभुद पुरु है भक्तों की संख्या के रिकार्ड के लिहास से विकद वर्ष जो निकाली गए थी उसके अंदर दो से डही लाग भक्तियां पर कड़कड़ाती ठंड में सुबह 6.5 डिग्री टेमपर्शर पर बाबा के दरबार में उपस्तित थे यह बाबा की महिमा है यहां पर जो भी आता है उसकी सभी मनोकामना बाबा रंजीत पून करते हैं शनीवार के दिन रंजीत हनुमान में बहत आकरशक आरती होती है जिसमें हजारों की संख्या में लोग शामिल होते हैं और ऐसा कहा जाता है कि लगातार पांच शनिवार तक यहां पर आरती में शामिल होने वाले शद्धालू की मनत अवश्य पूरी होती है यह बहुत पुराना प्राधिर सिल्क मंदिर है बहुत कफी भक्त लोग शनिवार और मंगल बाते हैं लुग बहुत जशन करते हैं शनिवार मंगल भक्त जर्खनार के लगातार हुआ है पूरा मंदिर आप पूरा चोप और आनन्द आता है आध्था की बात है लोगों के इखनाम होते हैं तो सब्सक्ता मंदिर इस तरीके से खंगराना मंदिर का महत्व है यहां पूरा मंदिर कष्ला आता है करेंगी रंजित उनुमान में अन्य देवी देउताओं के मंदिर भी विराजमान है जो शद्दालों के आकरशन का केंदर बने रहते हैं रंजित उनुमान के बारे में एक कहानी यह भी है कि यहां मंदिर हुलकर कालीन है वर्षों पहले यह मंदिर छोटे सो रूप में था लेकिन बाद में धिरे धिरे इसमें विस्तार होता चला गया और अब तो यहाँ पर प्रती मंगलवार और शनिवार लोगों का ताता लगा रहता है और बाहर से आने वाले लोग भी यहाँ पर तर्शन करने के लिए अवश्या आते हैं